नमस्कार सभी को भाई, मैं आप सभी बच्चों का CAREER BOOSTER के लाइव प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। मैं संजय आप सभी बच्चों को पढ़ाऊंगा ज्योग्राफी, ठीक है। आप सभी एचएसएससी के स्टूडेंट हो और एचएसएससी के एग्ज़ाम को अगर एनालाइज किया जाए तो हर एक एग्ज़ाम में लगभग चार क्वेश्चन ज्योग्राफी के आते हैं, कि कम से कम चार आते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा छः तक जा सकता है आंकड़े, बट अभी श्योर नहीं है कि इतना आएगा, बट चार से छः का एवरेज रहता है, ठीक है। तो भाई एचएसएससी क्या कहता है कि मैं मेरा पेपर बनाऊंगा ना, मैं बनाऊंगा मैथ से, इंग्लिश से, रीजनिंग से, ठीक है। और जीएस के अंदर वो पूछता है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इसके अलावा agriculture, animal, Hindi, current affair, computer, ठीक है। तो एचएसएससी कहता है कि मैं इतने सिलेबस से आपसे पूछूंगा, लेकिन वो क्या ये नहीं कहता कि मैं यहाँ से इतने क्वेश्चन पूछूंगा। जैसे आपने पिछले पेपर में देखा होगा जो अभी फीमेल वाला हुआ था, उसके अंदर पैंतीस नंबर का मैथ और रीजनिंग डाल रखा था, उसके अंदर एक में तो हिस्ट्री पूरी गायब कर रखी थी, एक में पूरी इंग्लिश ही गायब कर रखी थी, एक में हिंदी भी गायब कर रखी थी, ठीक है। तो देखो बच्चे, आपको तो सब कुछ पढ़ना पड़ेगा ना, अब श्योर तो नहीं है कि वहाँ से इतने क्वेश्चन होंगे, इतने क्वेश्चन होंगे, आपको सारा कुछ पढ़ना पड़ेगा। चलिए आज हम पढ़ते हैं ज्योग्राफी। तो ज्योग्राफी के अगर मैं एक एवरेज की बात करूं तो मान के चलो कि चार के आसपास क्वेश्चन रहेंगे भाई, ज़्यादातर पाँच या छः तक भी जा सकते हैं, ठीक है। और कम से कम तो तीन चार, तीन चार, तीन चार हर एक एग्जाम के अंदर आते हैं। जैसे कोई झील से आ गया, कोई माउंटेन से आ गया, पर्वतों से आ गया, ठीक है। तो हर एक चीज़ के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं जियोग्राफी। जियोग्राफी जो वर्ड है ना, यहाँ से भी एक बार एचएसएससी ने क्वेश्चन डाला था, ये एमपीएसडब्ल्यू के एग्जाम में ऐसा कुछ पूछा गया था कि जो ये भाई गुड आफ्टरनून सभी बच्चों को, ठीक है बेटे पढ़ लीजिए, आ जाइए। कि ज्योग्राफी वर्ड जो है ना, ज्योग्राफी वर्ड है वो कहाँ से लिया गया है? तो जियोग्राफी शब्द जो है वो ग्रीक भाषा का शब्द है, ठीक है, ग्रीक लैंग्वेज का, और ये दो शब्दों से मिलकर बना है, एक तो है जियो और एक है ग्राफी, ठीक है, जियो प्लस ग्राफी। और ये जो ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड था ना, वो था जियो ग्राफोस, इससे बना था ये, जियोग्राफोस से मिलकर के, ठीक है ना। तो ज्योग्राफी शब्द जो है वो जियोग्राफोस से ड्राइव हुआ है और इसको डेरिवेट किया था सबसे पहले एरेटोस्थनीज ने, ठीक है, एरेटोस्थनीज ने।
अब जियोग्राफोस शब्द से जियोग्राफी बना, तो जियोग्राफी मेनली किस लैंग्वेज का वर्ड हो गया? ग्रीक भाषा का। क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, जैसे हिस्ट्री है वो किसका है? वो ग्रीक लैंग्वेज का है। तो ऐसे ही जियो का मतलब होता है भाई भू, ग्राफी का मतलब होता है कि वर्णन करना, मतलब पृथ्वी, भू मतलब क्या होता है कि पृथ्वी, भाई पृथ्वी का वर्णन करना या पृथ्वी के बारे में जानना, पृथ्वी का वर्णन करना या पृथ्वी के बारे में जानना, वो कहलाता है हमारा ज्योग्राफी। ठीक है, तो ज्योग्राफी पढ़ते हैं। चलिए, आपने इतना सीखा ज्योग्राफी वर्ड। हाँ, लेकिन यहाँ से एक बात जरूर सीख लीजिए भाई, एक क्वेश्चन आपका टीजीटी के एग्जाम में आया था, और टीजीटी का एग्जाम कैसा था? एचटेट के अंदर। एचटेट के अंदर जैसे टीजीटी होता है ना, आ, मतलब ज्योग्राफी टीचर की भर्ती, जैसे एक तो होता है प्राइमरी टीचर, एक होता है जो एट्थ क्लास तक टीजीटी, और एक होता है एट्थ स्टैंडर्ड से ऊपर वाला जैसे प्लस वन प्लस टू, वो पीजीटी होता है। तो टीजीटी ज्योग्राफी के एग्जाम में आया था कि जियोग्राफी शब्द का पहली बार फर्स्ट टाइम यूज किस व्यक्ति द्वारा किया गया था? तो ज्योग्राफी शब्द सबसे पहले यूज करने वाला व्यक्ति था, उसका नाम था एरेटोस्थनीज। ये जो एरेटोस्थनीज है ना, ये एक यूनान का महान दार्शनिक फिलोसोफर और ज्योग्राफर था एरेटोस्थनीज। तो पहली बार जियोग्राफी शब्द का जो यूज किया था वो किसने किया था? तो वो किया था एरेटोस्थनीज ने, याद रखिएगा भाई, ठीक है। तो ये तो था ज्योग्राफी वर्ड के बारे में मैंने आपको थोड़ा सा बताया कि ज्योग्राफी क्या होता है, कि ये वो शाखा है जिसके अंदर हम क्या पढ़ते हैं, हम पृथ्वी के बारे में पढ़ते हैं, वो ज्योग्राफी कहलाता है। कि पृथ्वी का अध्ययन करना, पृथ्वी के बारे में जानना ज्योग्राफी। और ज्योग्राफी वर्ड सबसे पहले एरेटोस्थनीज ने यूज किया। ज्योग्राफी शब्द जो है वो ग्रीक भाषा के वर्ड जियोग्राफोस से लिया गया है, ठीक है। अगर यहाँ तक किसी बच्चे का साउंड नहीं आ रही है, एक बार साउंड चेक करना, एक मिनट बेटा, अपने ऐप में चला के देख लो, साउंड नहीं आ रही तो बेटा एक मिनट के लिए रुक जाइए, मे बी टेक्निकल फॉल्ट, शांत रहिए, do not panic, ठीक है बेटा। यहाँ तो साउंड आ रही है सुशीला जी, आप एक काम करो, आप अपने ऐप में है ना दोबारा से क्लास को रिफ्रेश कर लो, यहाँ से साउंड प्रॉपर जा रहा है, दो ऐप पे अभी चेक किया, ठीक है। अगर आपके में दिक्कत आ रही है तो आपका वो पर्सनली उसमें बाय फॉल्ट, बाय डिफॉल्ट या फॉल्ट आ गया होगा उसमें, आप अपना ऐप चेक कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। मेरा नाम, बेटा नाम में क्या रखा है, काम देखो ना, नाम का क्या करेंगे। इरेजर बड़ा नहीं हो रहा सर,
पेज नहीं देना होता, नया पेज जोड़ना होता है, बच्चों को वीडियो देखा कहीं से
हम्म, एक तो हो गया सर, नेक्स्ट से दे देना, कोई बात नहीं। वो सर इतना तो उन्होंने लिख लिया होगा,
देखते नहीं गलत बात है,
कोई बात नहीं,
कमेंट करेंगे देख लो।
कोई बात नहीं, ठीक है। तो आगे पढ़ते हैं भाई। जीएस में सबसे ज़्यादा मार्क्स का कौन से सब्जेक्ट में आता है? तो बेटा जीएस में सबसे ज़्यादा मार्क्स का आता है Haryana जीके, 18 के आसपास क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। Haryana जीके 18 के आसपास, बाकी सबसे चार पाँच, चार पाँच क्वेश्चन आएँगे, ठीक है। तो आगे पढ़ो भाई। अब ज्योग्राफी के बाद हम कुछ ऐसे क्वेश्चन दे रहा हूं मैं आपको, तीन या चार कुछ ऐसी बातें। ये जो क्वेश्चन थे ना, ये आज से तीन चार साल पहले पैटर्न बनता था ऐसे क्वेश्चंस का, अब तो नहीं बनता। पिछले अगर चार सालों के एग्जाम उठा के देखोगे बेटा तो यहां से कुछ ऐसा पैटर्न नहीं बनेगा अब। लेकिन फिर भी अगर पूछ ले तो, पूछ ले तो कि फादर ऑफ ज्योग्राफी किसे कहा जाता है, कि भूगोल का पापा। तो भूगोल के पापा में नाम आता है जी हिकेटियस का। लेकिन बेटा कई किताबों में है ना गलत मिलेगा आपको, है ना एरेटोस्थनीज मिलेगा, वो गलत आंसर है। तो भूगोल का जो पिता कहा जाता है वो किसे कहा जाता है? हिकेटियस को, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से आता है, भूगोल के पिता के बाद एक क्वेश्चन ऐसा भी पूछा गया था एग्जाम के अंदर। ये कुछ एक my dear, मैं आपको एक बात बता दूं, आप कितना ही थ्योरी पढ़ लो, कितना ही तगड़ा थ्योरी पढ़ लो, ठीक है, आप पूरा दिन थ्योरी पढ़ लो, लेकिन कभी भी आप सक्सेस नहीं हो पाओगे जब तक आप प्रीवियस ईयर नहीं पढ़ोगे। ये बात ध्यान से सुन लेना। और प्रीवियस ईयर के अंदर जैसे, अ, जैसे मेरी बात सुनो भाई गौर से, अब मान लो एक पेपर में ऐसे पूछ लिया गया कि बार, अ, प्र-, धरती की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है, माउंट एवरेस्ट है, तो क्या दस साल बाद माउंट एवरेस्ट चेंज हो जाएगी क्या? अरे वो तो वही रहेगी। प्रीवियस ईयर पढ़ा करो, प्रीवियस ईयर नहीं पढ़ोगे तब तक सक्सेस नहीं हो जाओगे। और मैं आपको कुछ एक प्रीवियस ईयर के एसएससी का प्रीवियस ईयर क्या पूछता है कि आधुनिक भूगोल का पिता किसे कहा जाता है? तो आधुनिक भूगोल का पिता कहा जाता है हम्बोल्ट को। इसका पूरा नाम था अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट, पूरा नाम था अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट। वैसे हम हम्बोल्ट भी लिख सकते हैं, आप ये लिख लेना, आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया आधुनिक भूगोल का पिता। इसके बाद क्वेश्चन आता है कि व्यवस्थित भूगोल का पिता किसे कहा जाता है। व्यवस्थित मतलब होता है एडजस्ट की हुई, एडजस्ट मतलब एक कॉन्सेप्चुअल डेटा, ठीक है। व्यवस्थित भूगोल, अरे भूगोल की बहुत सारी ब्रांचेज होती हैं, जैसे एक ऐसी भूगोल की शाखा है जिसमें जनसंख्या की बात करते हैं। जनसंख्या किसका पार्ट है? ज्योग्राफी का ही तो है। उसके अंदर क्या आएगा?
पॉपुलेशन ज्योग्राफी, एक होता है मानव भूगोल, एक होता है आर्थिक भूगोल। तो एक व्यवस्थित भूगोल, व्यवस्थित भूगोल का जो जनक कहा जाता है वो था एराटोस्थनीज, ये इसका पिता था, ठीक है। और भूगोल के अंदर आपको पता है कि मतलब मानचित्र होते हैं, ग्लोब भी होता है। तो विश्व का मानचित्र सबसे पहले किसने बनाया था? वर्ल्ड का मैप, मानचित्र होता है मैप, तो वर्ल्ड मैप जो है वो बनाने वाला इंसान जो था ना, वो था अनेक्सिमिंडर। वर्ल्ड मैप को बनाया था अनेक्सिमिंडर ने, ठीक है। और एक वो इंसान था जिसने ग्लोब बनाया था, ग्लोब का निर्माण। ग्लोब देखा होगा, वो गोल गोल रखा होता है ना, अगर किसी ऑफिस में जाओगे, स्कूल में जाओगे तो वहाँ टेबल पे एक गोल गोल ग्लोब रखा होता है और उस ग्लोब पर पूरी पृथ्वी दिखाई होती है। अभी दिखा दूंगा, यहाँ पर पृथ्वी के दर्शन भी हो जाएंगे आपको। तो जो ग्लोब है, ग्लोब को बनाने वाला इंसान था मार्टिन बेम। ग्लोब को बनाने वाला जो था वो था मार्टिन बेम। ये तो हो गई भाई वर्ल्ड लेवल की बात। अब आपको मैं एक क्वेश्चन और दे रहा हूं, हालांकि ये क्वेश्चन आज तक एसएससी के एग्जाम में भी नहीं आया और एचएसएससी के में भी नहीं आया, लेकिन पूछ सकता है कि वह कौन व्यक्ति था जिसने इंडिया का मैप तैयार किया था, भारत का मानचित्र बनाया था। इंडिया का जो मैप था वो किसने बनाया था? तो वो बनाया था एक अंग्रेज ने जिसका नाम था जेम्स रेनल। जेम्स रेनल ने बनाया था। तो ये बेटा कुछ एक डायरेक्ट क्वेश्चन अप्रोच करेंगे आपके एग्जाम के अंदर। इनमें से एक ही क्वेश्चन आया था आज तक एचएसएससी में, और वो था फादर ऑफ ज्योग्राफी से, आज से तीन साल पहले, ठीक है। खैर ऐसे क्वेश्चंस का जो पैटर्न है ना वो अब थोड़ा सा कम हो चुका है, लेकिन अगर फिर भी आ जाए तो क्या करोगे? तो आपको तो देखो पढ़ना पड़ेगा भाई। फिर घर वाले क्या क्यों नाम रखते हैं। अच्छा मेरा नाम ज्योग्राफी वाला बेटा, ठीक है, मेरा नाम है ज्योग्राफी वाला, ठीक है। तो ये कुछ एक ऐसे क्वेश्चन है जो आप देख लीजिएगा, ठीक है भाई, ठीक है। हाँ, सर इसका नेक्स्ट स्लाइड यहां से अप्रोच करूं, ठीक है। चलो भाई, इस स्लाइड में हमने कुछ एक सीखा जो फादर ऑफ ज्योग्राफी ये वो, तो क्वेश्चंस तो और भी बहुत बनते हैं कि मानव भूगोल का पिता ये वो, लेकिन वो आपके एग्जाम में आने के लायक है नहीं भी, अप्रोच नहीं करेगा आपका एग्जाम। चलिए अब हम पढ़ते हैं पृथ्वी के बारे में कि हमारी जो पृथ्वी है ना, पृथ्वी, उसकी शेप कैसी है। तो ऐसा बोल सकते हो क्या पृथ्वी गोल है?
है? ऐसा बोल सकते हो क्या पृथ्वी गोल है? तो नहीं बोल सकते ना, क्योंकि जो पृथ्वी की शेप है वो देखो कैसी है। ये मान लीजिए अर्थ है, हमारा पृथ्वी है, तो जो अर्थ है ना पृथ्वी, वो इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर ऐसे अंदर की तरफ धसी हुई है और यहाँ से थोड़ा बाहर की तरफ निकली हुई है। आपने कभी एक किन्नू देखा है? किन्नू संतरा बोलते हैं जिसको, वो ऊपर से और नीचे से ऐसे थोड़ा सा पिचका हुआ होता है अंदर की तरफ, लेकिन साइड में वो ऐसे फूला हुआ होता है। तो वैसी तो पृथ्वी की जो आकृति है वो पड़ती है हमारी के जियोड। अंडाकार नहीं बोल सकते बच्चे, इसको बोलते हैं जियोड। जियोड मीन्स हिंदी में बोलते हैं इसको भू आभ। और एक बार ये एग्जाम एग्जाम में क्वेश्चन देखा गया था, उसमें एसएससी सेक्शन ऑफिसर का एग्जाम था, 2013 का पेपर था, उसमें सेटअप लगा था ऐसे क्वेश्चन का कि पृथ्वी की आकृति कैसी है। उसमें जियोड भी नहीं था, उसमें भू आभ भी नहीं था, उसमें जो डाल रखा था ना ऑप्शन में वो था oblate spheroid. Oblate spheroid, oblate spheroid होता है कि जैसे स्फीयर होता है गोला, ठीक है। ऑबलेट स्फेरॉइड मतलब यहाँ से अंदर की तरफ और ऐसे एक मतलब दो जगह से बाहर निकली हुई इस तरह से, ये हमारी पृथ्वी की शेप है, ठीक है ना। और ये क्वेश्चन आपका भाई एचएसएससी में पूछा गया था, ये क्वेश्चन एचएसएससी में पूछा गया था कि पृथ्वी गोल है, ये बात सबसे पहले किसने कही थी? तो इस बात को कहने वाला व्यक्ति था अरस्तु। अरस्तु मतलब एरिस्टोटल, एरिस्टोटल, ठीक है। एक बात और ध्यान में रख लो, सिकंदर का नाम सुना है कभी? सिकंदर जिसने भारत पर आक्रमण किया था 326 बीसी के अंदर, ठीक है, राजा पोरस को हराया। तो सिकंदर का 326 बीसी में अटैक हुआ था, हिस्ट्री में पढ़ना आप, एंशिएंट हिस्ट्री के अंदर आता है, अलेक्जेंडर मतलब सिकंदर का आक्रमण। तो सिकंदर का गुरु था ये अरस्तु, यूनान का एक महान दार्शनिक और महान फिलोसोफर, ज्योग्राफर, ठीक है, अरस्तु सिकंदर का गुरु होता है। इसने सबसे पहले कहा था कि पृथ्वी गोल है, ठीक है, लेकिन पृथ्वी की आकृति ऐसी है भाई, ठीक है। अरस्तु को सुन के मेरे को एक बात और याद आ गई जो आपके एचएसएससी में आया भी हुआ क्वेश्चन था एक बार, और मैं दोबारा से बता देता हूं। जैसे हमारी पृथ्वी है भाई, पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, ठीक है, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, हम सब जानते हैं इस बात को। लेकिन एग्जाम के अंदर पेठा वर्गी है कि जी पृथ्वी। हाँ बेटा दीपक, पेठा वर्गी है पृथ्वी, ठीक है। प्रीवियस बुक नेम, रामकरण बेटा प्रीवियस बुक नेम पढ़नी है ना तो my dear एक बुक आवा है एसएससी घटना चक्र, वो बुक पढ़ लिए, उस बुक से बाहर ना तो ज्योग्राफी जाओगी ना हिस्ट्री, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी और साइंस सबका प्रीवियस ईयर है एसएससी घटना चक्र की बुक, वो ऑप्शन टाइप है। देखो बेटा थ्योरी तो मैं आपको यहां पढ़ा रहा हूं, थ्योरी तो यहां पढ़ा दूंगा, लेकिन ऑप्शन टाइप की प्रैक्टिस करनी है तो वो बुक ले ले देख, ठीक है, वो अच्छी बुक है, ठीक है। अब जरा सोचो, अरस्तु जो था ना, अरस्तु, उसने एक बात कही थी कि सूर्य पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है, कि सूर्य पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है, ये बात कही थी अरस्तु ने, ठीक है। लेकिन अरस्तु के बाद एक और इंसान आया था जिसका नाम था निकोलस कॉपरनिकस, निकोलस कॉपरनिकस। और निकोलस कॉपरनिकस क्या कहता है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। तो इसकी बात सही थी ना कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा, इसने तो गलत बताया था कि सूर्य पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है, इसने सही बता दिया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, तो इसकी बात सही साबित हुई। तो ये इससे इतनी खार खा गया कि अरस्तु ने कोपरनिकस को मरवा दिया था, अरस्तु ने कोपरनिकस को मरवा दिया था। तो यहां से बेटा एक क्वेश्चन आपका बहुत ही बेहतरीन बनेगा, जब मैं आपको आ, वो पढ़ाऊंगा ना सोलर सिस्टम, सौरमंडल, उसमें मैं लिखवा दूंगा कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, इस बात को सबसे पहले किसने कहा था, तो वो था कोपरनिकस, ठीक है। तो चलिए, ये हमारी पृथ्वी की आकृति हो गई भी। आप कभी भी डायरेक्शन का नोटेशन दोगे ना, डायरेक्शन का नोटेशन कैसे देते हो, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, हमेशा डायरेक्शन का नोटेशन ऐसे देते हो, क्योंकि पृथ्वी का उत्तर ध्रुव ऊपर है ना, तो ये हमारी पृथ्वी का उत्तर ध्रुव हो गया, उत्तर ध्रुव मतलब नॉर्थ पोल, ठीक है, और ये है हमारा साउथ पोल मतलब दक्षिण ध्रुव, ऐसे, ठीक है ना, साउथ पोल मतलब दक्षिण ध्रुव, ठीक है। यहां तक समझ पाए भाई? मैंने आपको पृथ्वी का ऊपर वाला सिरा उत्तर ध्रुव कहलाता है, नीचे वाला सिरा दक्षिण ध्रुव कहलाता है। ये हमारे अर्थ का ईस्टर्न साइड हो गया, ये वेस्टर्न साइड हो गया, और ये पृथ्वी की आकृति के बारे में हो गया। तो सबसे पहले अर्थ को जानते हैं, ठीक है। पृथ्वी, पृथ्वी ग्रह है, सौरमंडल में पृथ्वी के बारे में सारी चीजें बता दूंगा, लेकिन अभी हम पढ़ते हैं सबसे पहले और important topic latitudes and longitudes, अक्षांश और देशांतर रेखाओं के बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा कुछ और।
ठीक है बेटा, जियोड को है ना वैज्ञानिकों ने बताया था, ठीक है। अगर सर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो क्या लगाए आंसर, गोल या जियोड? बेटा पृथ्वी गोल है ये सबसे पहले अरस्तु ने कहा था, लेकिन गोल नहीं है, वैज्ञानिकों ने बाद में सिद्ध किया कि ये पृथ्वी जो है वो जियोड शेप की है। तो पेपर में आ जाए ना जियोड करना है बेटा, जियोड, ठीक है ना, जियोड करोगे, जियोड मतलब भूआब। अरे हर एक इंसान ने अलग बताया, जैसे एक आदमी ऐसा था जिसने कहा कि पृथ्वी संतरे के आकार की है, न्यूटन ने कहा कि पृथ्वी सेब के आकार की है। आप थॉट पे मत जाओ, आप एचएसएससी का पेपर दे रहे हो, थॉट के क्वेश्चन कभी नहीं आएंगे, ठीक है। तुम पीजीटी में नहीं बैठे, ना तुम स्टेट सिविल में बैठे, ना तुम यूपीएससी में बैठे, आप एचएसएससी में बैठे हो, तो आप सीधा का सीधा पृथ्वी की आकृति जियोड या भूआब पे चले जाओ, ठीक है ना। चलो आगे पढ़ते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पे आ जाए भाई। आइए, जैसे कि ये हमारा अर्थ है, पृथ्वी है, मैं आपको यहां पर दो शेप बनाकर बता रहा हूं, ठीक है। यहां से एक क्वेश्चन आपका एचएसएससी में आ गया, दोबारा समझ लीजिएगा क्या आएगा वो। तो यहां पर हमारी धरती का उत्तर ध्रुव है और यहां पर हमारी धरती का दक्षिणी ध्रुव है। ऐसा यहां पर भी है कि ये उत्तर ध्रुव हो गया और ये दक्षिण ध्रुव हो गया। तो मैं यहां पर दो चीजें लिख के दे रहा हूं आपको, नॉर्थ साउथ, दो सेम, मतलब दोनों अर्थ की शेप मान के चलते हैं। एक मैंने यहां से लाइन ड्रॉ कर दिया, ये देखो, और एक मैंने यहां से ये लाइन ड्रॉ कर दी। इन दोनों में क्या फर्क दिख रहा है कि ये जो लाइनें हैं ना, ये सीधी इस पॉइंट से इस पॉइंट के अंदर खींची गई है और ये बाहर से है। हमारी पृथ्वी गोल है, तो ये लाइन है ना, ये एक तो ऐसे आ गई बाहर की ओर और एक ऐसे आ गई, और ये मैंने सीधी खींच दी। तो अब सबसे पहले बात करते हैं, हमारी अर्थ जो है ना, उसके सेंटर में जो ये लाइन है, ये होती है हमारी भूमध्य रेखा। क्या होती है? भूमध्य रेखा, ठीक है, भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा के बारे में आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा अभी, ठीक है, जब अक्षांश और देशांतर पढ़ाऊंगा। तो ये हमारा उत्तर ध्रुव है और ये हमारा दक्षिण ध्रुव है, तो इसको बोलते हैं ध्रुवीय रेखा। क्या बोलते हैं इसे? ध्रुवीय रेखा, ठीक है। तो भूमध्य, भू मतलब पृथ्वी, मध्य मतलब बीच, तो पृथ्वी के बीचों बीच, जैसे मान लो कि ये हमारी पृथ्वी है और ये हमारी क्या है, भूमध्य रेखा। तो भूमध्य रेखा जो है ना, वो पृथ्वी को दो समान भागों में बांटती है। ऊपर वाला नॉर्थ है, नीचे वाला साउथ है, तो इस भाग को बोलेंगे उत्तर ध्रुव।
और इस भाग को बोल, उत्तर ध्रुव क्या, इसको बोलेंगे उत्तरी गोलार्ध, इसको बोलते हैं उत्तरी गोलार्ध। और नीचे वाला हिस्सा जो है ना, उसे बोलते हैं दक्षिणी गोलार्ध। ये सारे फैक्ट्स आपको नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ाऊंगा मैं, लेकिन अभी इसको थोड़ा समझ लीजिए कि भू मतलब पृथ्वी, मध्य मतलब पृथ्वी के बीच में, तो पृथ्वी को दो समान भागों में बांटती है भूमध्य रेखा, ऊपर वाला हिस्सा उत्तर ध्रुव और नीचे वाला हिस्सा दक्षिण ध्रुव। ऐसे ही उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव को मिलाने वाली रेखा जो कहलाती है वो कहलाती है दक्षिणी ध्रुव, तो ये कहलाती है ध्रुवीय रेखा। और जो ध्रुवीय रेखा है जो उत्तर और दक्षिण ध्रुव को मिलाती है, इससे इस साइड वाला हिस्सा कहलाता है पूर्वी गोलार्ध और इस साइड वाला हिस्सा कहलाता है दक्षिणी गोलार्ध। ठीक है, तो ये पूर्वी गोलार्ध, ये दक्षिणी गोलार्ध और ऊपर वाला नॉर्दर्न और साउदर्न हेमिस्फीयर। आपने हमेशा पढ़ा होगा कि भारत की जो स्थिति है ना वो उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, मतलब ऊपर वाले गोले में। तो यहां से दो चीजें हैं, ये ये बीच वाला है ना, यहां पर भूमध्य रेखा है, तो इसको बोलते हैं हम भूमध्य रेखीय व्यास। व्यास होता है भाई डायामीटर, जैसे आपने मैथ में पढ़ा होगा, मैथ में कोई भी सर्कल है ये, और इस सर्कल की यहां से यहां तक जो होता है ना, यहां से लेकर यहां तक, वो तो होती है त्रिज्या, और ये पूरा जो होता है वो होता है व्यास। तो ये एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास कितना है, तो पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास है 12,756 किलोमीटर, इतना। और दूसरा सवाल कि पृथ्वी का ध्रुवीय रेखीय व्यास कितना है। अरे ये उल्टा चला गया भाई, एक सेकेंड। ये भूमध्य रेखीय व्यास हो गया क्योंकि यहां पृथ्वी के बिल्कुल बीचों बीच भूमध्य रेखा है, और ये हमारा हो गया ध्रुवीय रेखीय व्यास। ये दोनों एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आएंगे भाई, ध्रुवीय रेखीय व्यास। तो यहां से आप बेशक आइडिया लगा लो, चाहे यहां से आइडिया भी लगा लो, अगर हमारी धरती का यहां से लेकर ईस्ट से लेकर वेस्टर्न पॉइंट की जो दूरी माने वो 12,756 है, ठीक है। और अगर उत्तर से लेकर दक्षिण ध्रुव को मिलाने वाली दूरी माने तो 12,714 है। इसका साफ साफ मतलब क्या निकल के आता है? इसका साफ और स्पष्ट सा मतलब ये निकल के आता है कि यहां से तो बारह छप्पन है, तो 12,714 है, तो थोड़ी सी डिफरेंस होगा ना अंदर की तरफ, क्योंकि छप्पन और चौदह में डिफरेंस देख लो कितने किलोमीटर का आ रहा है, बयालीस किलोमीटर का। कितने किलोमीटर का? बयालीस किलोमीटर, ठीक है ना। तो बयालीस किलोमीटर कम है, क्योंकि अगर पृथ्वी पूरे तरीके से गोल होती, अगर पृथ्वी पूरे तरीके से गोल होती तो बारह हजार सात सौ छप्पन इसका आ रहा है, तो इसका भी तो बारह हजार सात सौ छप्पन ही तो आता ना। अगर एक बारह हजार सात सौ छप्पन यहां से ये साइड है तो ये भी बारह हजार सात सौ छप्पन आनी थी, तो फिर तो गोल हो जाता। ये बयालीस किलोमीटर कम आ रहा है, तो अगर बयालीस किलोमीटर कम आ रहा है तो आपको भी पता है ना ये कम है, कम है तो ये अंदर की तरफ धसी हुई है। ये इस बात को प्रूव करता है कि पृथ्वी की जो शेप है ना वो बिल्कुल गोल नहीं है। आप चाहे देख लो, क्योंकि आपको व्यास दिख रहा है, ठीक है। अब यहां से लेकर यहां तक ये पृथ्वी की त्रिज्या होती है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई, ये आपके एचएसएससी के अंदर पूछा गया था कि हमारी पृथ्वी की त्रिज्या कितनी है। तो वैसे तो अगर देखें ना बारह हजार सात सौ छप्पन का आधा कर लो भाई, यहां तो कम होगी यहां ज्यादा होगी, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ लगभग मान के चलते हैं, लगभग और लगभग तिरसठ सौ सत्तर किलोमीटर। आपके पेपर में ये आंकड़ा आएगा, पहले ही बता रहा हूं। पृथ्वी की जो त्रिज्या है वो तिरसठ सौ सत्तर किलोमीटर है। ये आंकड़ा आपके एग्जाम के अंदर आएगा और ये एचएसएससी के पेपर में एक बार आया भी हुआ है, ठीक है। हाँ, ईस्ट टू वेस्ट ज्यादा है और नॉर्थ टू साउथ में डायामीटर मतलब व्यास होता है बेटा डायामीटर मैथ में, और त्रिज्या होता है रेडियस, मतलब त्रिज्या यहां से यहां तक या यहां से यहां तक या यहां से यहां, यहां से यहां। तो हमेशा रेडियस को आप क्या करोगे, हमेशा और हमेशा आप रेडियस को लगभग करोगे कि लगभग कितना है, तो लगभग और लगभग इतना है, ठीक है, यहां तक। अब ये तो हो गया व्यास, मतलब अंदर के एक पॉइंट से एक पॉइंट मिला दिया। अब ये है ना, ये है परिधि। परिधि क्या होता है कि जैसे आप किसी भी एक बॉल को उठा लो, ये बॉल है मान लो कि यहां बिल्कुल बाहर से बाहर से, वो होता है परिधि, ठीक है। मैथ में भी पढ़ा होगा आपने, गोले की त्रिज्या, गोले की परिधि, या कोई भी आयताकार मकान है या किसी भी आयताकार की परिधि होता है कि पेरिफेरल एरिया, बाहर वाला पेरिफेरल, ठीक है। तो जैसे ये भूमध्य रेखा है, ये जो भूमध्य रेखा है ना, ये पूरी पृथ्वी के बाहर से घूम रही है, ऐसे बाहर से। तो क्वेश्चन बनता है कि पृथ्वी का भूमध्य रेखीय व्यास, भूमध्य रेखीय व्यास तो ये हो गया बारह हजार सात सौ छप्पन, और ये है भूमध्य रेखीय परिधि चालीस हजार छिहत्तर किलोमीटर, और एक होता है ध्रुवीय रेखीय परिधि, और जो ध्रुवीय रेखीय परिधि की बात करेंगे तो ये आएगी चालीस हजार आठ किलोमीटर, ठीक है रे बालको, ठीक है।
भूमध्य
परिधि मतलब पेरिफेरल, सरकमफेरेंस बोलते हैं जिसको, I think जहां तक सरकमफेरेंस इंग्लिश में, ठीक है। तो अंदर वाले पॉइंट तो बारह हजार सात सौ छप्पन हो गए, लेकिन अगर भूमध्य रेखा देखें तो भूमध्य रेखा मतलब पृथ्वी के चारों ओर बनने वाली रेखा। ये भूमध्य रेखा क्या है, कर्क रेखा क्या है, मकर रेखा क्या है, ये सारी रेखाएं अभी पढ़ाऊंगा इसी क्लास में, लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड में, लेकिन उससे पहले ये देख लो भाई। तो पृथ्वी के, पृथ्वी जो है उसकी भूमध्य रेखीय परिधि चालीस हजार छिहत्तर किलोमीटर है और ध्रुवीय रेखीय परिधि चालीस हजार आठ किलोमीटर है, ठीक है ना, चालीस हजार आठ किलोमीटर है। इसका मतलब क्या हुआ कि यहां से पृथ्वी थोड़ी बड़ी है और इस साइड से थोड़ी छोटी है, ठीक है, समझ में आ गई बात। ये जो है ना भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, अक्षांश रेखा, देशांतर रेखा, ये वास्तव में रेखाएं नहीं होती, ये काल्पनिक होती हैं। कैसे बनाई जाती हैं वो भी बताऊंगा। अगर यहाँ से किसी बच्चे को, हाँ पेरीमीटर होता है बेटा, बिल्कुल पेरीमीटर बोलते हैं, ठीक है, सरकमफेरेंस बोल दो, पेरीमीटर एक ही बात है कि बिल्कुल बाहर वाला एरिया, परिधि, पेरीमीटर। चलिए भाई, अगर यहाँ से किसी भी बच्चे का कोई डाउट है ना तो वो लिख के भेज देना, जवाब मिल जाएगा उसको, ठीक है। चलो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, इसकी नेक्स्ट पे। अब दो चीजें होती है कि एक है अक्षांश रेखा और एक है देशांतर रेखा। अक्षांश और देशांतर, आप हमेशा यही बोलते हो, अक्षांश रेखा, देशांतर रेखा। इंग्लिश में बोला जाए तो लैटिट्यूड लाइंस और ये होती है लॉन्गिट्यूड लाइंस, लॉन्गिट्यूड लाइंस। अब लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड होता क्या है वो सुन लो। अब जैसे आप मेरे से अगर पूछ लो या मैं आपसे पूछता हूं भाई कहाँ हो आप, तो मान लो आप, मैं आपके पास एक फ़ोन करता हूं, हाँ भाई कित है, तो आप यूं कहोगे मैं तो हिसार हूँ। अबे हिसार में तो कितने होगा जी, गवर्नमेंट कॉलेज में बैठा हूँ। गवर्नमेंट कॉलेज तो बहुत बड़ा है, गवर्नमेंट कॉलेज में कहाँ जी, सत्तर नंबर रूम में बैठा हूँ। तो आपने अपना लोकेशन बता दिया कि नहीं? बिल्कुल बता दिया कि मैं यहाँ हूँ, यहाँ हूँ। अब मान लो कि मैं समुंदर में जहाज में हूँ, पानी में, चारों ओर मेरे पानी पानी है, आप मेरे पास फोन कर लो, ठीक है, ये मत कहना जी फोन नहीं होता, शायद सैटेलाइट फोन से हो भी जाए। आपका फोन आएगा, पूछोगे जी कहाँ हो, मैं ये थोड़े कहूँगा जी पानी में हूँ। उस टाइम पे क्या जरूरत पड़ती है? देखो कोई शहर है तो हम प्रॉपर लोकेशन दे देंगे। अब कोई इंसान मान लीजिए समुद्र में बैठा है, भूमध्य रेखा रियल है बेटा, भूमध्य रेखा रियल नहीं है, काल्पनिक है, हमने एज्यूम की हुई है योगेश, बेटा एज्यूम की हुई है, बताऊंगा। तो अब मान लो आप मेरे पास फोन करते हो तो मैं कहता हूं, आप मेरे को कहते हो कहाँ हो, तो मैं थोड़े कहूँगा जहाज में खड़ा हूँ और जहाज पानी में चालन लाग रहा है, मन नहीं मेरा पानी कित है। तो उस केस में मैं ये कहूँगा कि मैं इतने डिग्री लैटिट्यूड, इतने डिग्री लॉन्गिट्यूड पे हूँ। लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड मतलब ये हमारे खुद के द्वारा बनाई गई काल्पनिक रेखाएं हैं जिनके द्वारा हम लोकेशन का पता लगाते हैं कि मैं इतने डिग्री उत्तर की ओर, इतने डिग्री पूर्व की ओर, ठीक है ना। तो लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड रेखाओं का सबसे पहला फैक्ट सुन लीजिए क्या है कि ये काल्पनिक रेखाएं हैं, काल्पनिक रेखाएं हैं, ठीक है। लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड काल्पनिक रेखाएं हैं, मतलब हमने अपनी सुविधा के लिए बना रखी हैं। और दूसरा फैक्ट, जो अक्षांश होते हैं ना, जो अक्षांश रेखाएं होती है वो क्या काम करती है, वो जगह बताती है और साथ में जलवायु विभाजक का काम करती है, साथ में जलवायु विभाजक का भी काम करती है। और जो देशांतर रेखाएं हैं वो समय को प्रदर्शित करती हैं। देशांतर का मतलब ही देख लो, देश प्लस अंतर के जो दो देशों के बीच के समय के अंतर को देशाए, दर्शाए। तो ये क्या करती है, ये समय को दर्शाती है या समय को बताती है, ठीक है। वो होती है देशांतर रेखाएं या लॉन्गिट्यूड लाइंस। जैसे अब मैं आपको एक ग्लोब का चित्र दिखा रहा हूं, उस चित्र में आप बेहतर समझ पाओगे, ठीक है। अब इसमें आ जाओ भाई, सर ये बड़ा नहीं होगा, कहां से? हाँ भाई इसमें आ जाओ बेटा, ठीक है। ये देखो लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड लाइंस। मान लो ये हमारी धरती की शेप हो गई, आपको दिखाई भी दे रही होगी। ये हमारा उत्तर ध्रुव है और ये हमारा दक्षिण ध्रुव है, ठीक है। इसमें जो ये ऊपर से नीचे वाली रेखाएं हैं ना, जैसे ये रेखा हो गई, जैसे ये रेखा हो गई, जैसे कि ये रेखा हो गई, और जैसे कि ये हो गया, इस साइड वाली भी ये, इनको बोलते हैं लॉन्गिट्यूड लाइंस। ऐसे याद रख लो, लॉन्गिट्यूड लाइंस मतलब बोले तो देशांतर रेखाएं, भाई ज्योग्राफी है ना बेटा, यो कोई वो कोन्या कि आए और रट्टा मारा और काम हो गया ना, रट्टा मारन ते प्रोग्राम ना बने तारा, रट्टा मत मारना कभी ज्योग्राफी का, ठीक है। ज्योग्राफी एक कॉन्सेप्चुअल सब्जेक्ट है, थोड़ा सा ठंडे दिमाग से सोचना। और ज्योग्राफी का सबसे हार्ड टॉपिक ही लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड है, और मैंने तो आते ही वो उठा दिया, आपका सबसे टफ टॉपिक है ये, ठीक है। तो ये जो होती है ना बेटा, ये होती है लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड लाइंस, मतलब देशांतर रेखाएँ। ऐसे याद रख लो, लॉन्ग, लॉन्ग मतलब लंबा ऐसे खड़ा है जो, और ये है ना, ये ऐसे लंबे में है, मतलब उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव को ऐसे मिलाती हुई आ रही हैं, तो इनको बोलते हैं लॉन्गिट्यूड लाइंस। और दूसरी है लैटिट्यूड लाइंस, ये कौन सी होती हैं, जैसे ये वाली लाइन हो गई, जैसे ये वाली लाइन हो गई, जैसे ये वाली हो गई, और एक ये वाली हो गई, इनको बोलते हैं लैटिट्यूड लाइंस। लैटिट्यूड लाइंस मतलब अक्षांश रेखाएँ, ठीक है। मतलब जो ऊपर से नीचे की ओर आ रही हैं वो तो होती हैं लॉन्गिट्यूड लाइंस, और जो नीचे ऐसे बनी हुई हैं हमारी धरती पर, इन्हें बोलते हैं लैटिट्यूड लाइंस, ठीक है। अब मान लीजिए कि मैं यहाँ पर हूँ किसी समुद्र में, इस इलाके में, तो मैं क्या कहूँगा, मैं इतने डिग्री पूर्व की तरफ, इतने डिग्री उत्तर की तरफ, क्योंकि हमारी जो पृथ्वी है ना उसके चार पार्ट बनते हैं। ऐसे अगर इसको काटोगे तो ये उत्तर पूर्व, ये उत्तर दक्षिण और ये ऐसे चार गोलार्ध बनेंगे, और चारों गोलार्धों में आप ये बता सकते हो कि आप उस लोकेशन पे खड़े हो। तो सिंपल है ना, आप सिर्फ और सिर्फ अपने माइंड में एक चीज़ रखिए कि जो लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड लाइंस होती हैं वो काल्पनिक रेखाएँ हैं, हमने अपनी सुविधा के लिए बना रखी हैं ताकि कोई भी इंसान का प्रॉपर लोकेशन पता चल पाए। आप चाहे मैप, गूगल मैप आपके फ़ोन में चलता है, गूगल मैप पे निकाल के छोड़ देना, ऐसे आएगा छियासठ डिग्री फलाना डिग्री, ठीक है, उत्तर, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट, साउथ। तो ये हमने सिर्फ और सिर्फ अपनी सुविधा के लिए बना रखी है, ठीक है। तो अक्षांश और देशांतर रेखाओं को एक एक करके पढ़ते हैं, ठीक है। अच्छा, क्या लिखा हुआ है, एसी ऑन। बेटा एसी मारा चलाऊं को ना, मैं बीमार हो रहा हूं, ठीक है। ब्लू कलर, ठीक है बेटा, ब्लू कलर उठा लेंगे। तो ये होती है भी लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड लाइंस। अब एक एक करके दोनों को पढ़ेंगे, लैटिट्यूड्स को भी और लॉन्गिट्यूड्स को भी, ठीक है। तो चलो सबसे पहले बात करते हैं अक्षांश।
अक्षांश रेखाएं मतलब लैटिट्यूड लाइंस, ऐसे याद रख लो, लेटीट्यूड, लेटी मतलब जो लेटी हुई लंबी पड़ी हैं, और लॉन्गिट्यूड जो लॉन्ग खड़ी हैं, ठीक है। जैसे कि ये हमारा अर्थ हो गया, यहां पर एक लाइन ये हो गई, एक लाइन ये हो गई, एक ये हो गई, इस तरह से बनेंगी लॉन्ग लैटिट्यूड लाइंस। ये उत्तर ध्रुव, ये दक्षिण ध्रुव, ठीक है। सबसे पहले फर्स्ट और फर्स्ट मैं आपको भूमध्य रेखा के बारे में बता देता हूं। भूमध्य रेखा को बोलते हैं इक्वेटर, भूमध्य रेखा को बोलते हैं इक्वेटर इंग्लिश में। इसका भूमध्य रेखा का एक नाम है विषुवत रेखा, इसे बोलते हैं विषुवत रेखा, ठीक है। भूमध्य रेखा को विषुवत रेखा कहते हैं। और जो भूमध्य रेखा है ना, वो भू मतलब पृथ्वी के मध्य मतलब बीच में, अरे इसके खुद के नाम से पता लगता है ना बेटा। भूमध्य रेखा से रेडियस निकाली, ध्रुवीय रेखा से नहीं निकाली बेटा, दोनों जगह से रेडियस अलग-अलग आएगा, लेकिन रेडियस जो होता है, जैसे पृथ्वी के अर्थ के नीचे जो होता है ना, नीचे अगर हम जाएं धरती में, म-, ठीक है, पाताल की तरफ धरती में, वहां से रेडियस होता है और वहां से तिरसठ सौ सत्तर किलोमीटर का डेटा आया था, ठीक है। हाँ, तो भूमध्य रेखा को विषुवत रेखा भी बोलते हैं। और भूमध्य रेखा जो है वो भू मतलब पृथ्वी के बीच में है, तो वह कौन सी रेखा है जो पृथ्वी को दो समान भागों में बांटती है? पृथ्वी को दो समान भागों में बांटती है, तो उसका नाम है इक्वेटर। इक्वेटर मतलब भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा कहां कहां से गुजरती है, जब मैं आपको कॉन्टिनेंट पढ़ाऊंगा ना तब बताऊंगा कि भूमध्य रेखा तेरह देशों से होकर के गुजरती है। जैसे कर्क रेखा है वो भारत से गुजरती है, ऐसे ही भूमध्य रेखा भी गुजरती है, ठीक है। तो पृथ्वी को दो समान भागों में बांटने वाली रेखा कौन सी है? भूमध्य रेखा। जैसे मान लीजिए ये भूमध्य रेखा है, अब इसके ऊपर वाला भाग होता है उत्तर गोलार्ध और नीचे वाला भाग होता है दक्षिणी गोलार्ध। तो ये इसे दो पार्ट्स में डिवाइड करती हुई चलती है। और भूमध्य रेखा कैसी है? एक, ये एक काल्पनिक रेखा है। काल्पनिक समझ गए ना, मतलब हमने अपनी सुविधा के लिए बना रखी है, काल्पनिक रेखा है, ताकि हमें लोकेशन का पता चले किसी भी इंसान की। अगर कोई आदमी कहां पर कहीं पर खड़ा है, अब जैसे मान लो जीपीएस में है, जीपीएस में पता लग जाता है ना, आप कोई भी नंबर, मोबाइल नंबर ट्रेस पे लगाओ, आप पत, आपको पता चल जाएगा कि वो फोन कहां पड़ता है, कहां रखा है, क्या किस एरिया में है। वो कैसे पता चलता है? वो लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड के जरिए ही तो पता चलता है कि, कि कोई इंसान किस जगह खड़ा है, ये पता लगाने के लिए, ठीक है ना। जो अक्षांश है वो खींचे, खींचे गए हैं धरती पर, बट ये एक काल्पनिक है सारे के सारे, कोई भी रियल नहीं है, सब काल्पनिक है। धरती पर ऐसी कोई भी रेखा नहीं है। अब जरा सोच के देखो, भूमध्य रेखा से ऊपर उत्तर ध्रुव की ओर जाओगे तो सर्कल छोटे होते जाएँगे, ठीक है, और ऐसे ही दक्षिण की तरफ नीचे आओगे तब भी सर्कल छोटे होते आएँगे। भाई भूमध्य रेखा से ऊपर की ओर जाओगे तो धीरे धीरे सर्कल देखो, इससे आगे फिर एक और छोटा सर्कल आएगा, नीचे जाओगे ना जब भी छोटा सर्कल आएगा, यहाँ पर और छोटा सर्कल आएगा, तो वो सर्कल छोटे होते जाते हैं। तो यहाँ से एक फैक्ट निकलता है और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है भाई, ये क्वेश्चन एचएसएससी में पूछ सकता है, इसको खास तरीके से नोट कर लेना रिमार्क्स डाल के, कि पृथ्वी पर मौजूद सबसे बड़ा वृत्त कौन सा है? हमारी धरती पर मौजूद सबसे बड़ा सर्कल कौन सा है? तो सबसे बड़ा सर्कल है भूमध्य रेखा, क्योंकि भूमध्य रेखा कितनी है? चालीस हजार छिहत्तर, और ये वाली चालीस हजार आठ ही तो थी, मैंने अभी भी पढ़ाई थी कि ऊपर से नीचे, उत्तर से दक्षिण ध्रुव चालीस हजार आठ, ये थी चालीस हजार छिहत्तर, तो बड़ी कौन सी हो गई ये? और आपको पता है कि भूमध्य रेखा से उत्तर की तरफ आगे बढ़ोगे तब भी सर्कल छोटे होते आ रहे हैं, और नीचे बढ़ोगे तब भी सर्कल छोटे होते आ रहे हैं, ठीक है। तो हमारी पृथ्वी पर मौजूद सबसे बड़ा सर्कल, सबसे बड़ा वृत्त क्या है? भूमध्य रेखा ही तो है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके एचएसएससी में आ सकता है भी, क्योंकि पिछले तीन सालों में छह बार ये सवाल पूछा गया है, रेलवे के एग्जाम्स में, एनटीपीसी में, एसएससी में कई बार आ चुका है, ठीक है। आपके एग्जाम में आ सकता है, इसको नोट कर लीजिए कि धरती पर मौजूद सबसे बड़ा सर्कल, ठीक है। तो आपका बेटा अक्षांश और देशांतर रेखाओं का पूरा टॉपिक पेंडिंग रहता है। मैंने आपको बस थोड़ा सा इनके बारे में, ज्योग्राफी के बारे में बताया और थोड़ा सा मैंने अक्षांश और देशांतर रेखाएँ होती क्या है वो समझाया, ठीक है। इतना वक्त नहीं था, आपका नेक्स्ट सेशन का वक्त हो चुका है, ठीक है। बाकी भाई आपको कल की क्लास में है ना, आपको अक्षांश और देशांतर रेखाएँ, जीएमटी फंक्शन क्या होता है, तारीख कैसे निर्धारित करते हैं, टाइम कैसे होता है। जैसे हम आज ये कह देते हैं हमारे यहाँ तो दिन के मतलब अब मान लो तीन बज रहे हैं, अब कहीं ऐसा भी तो होगा ना तीन बजे की रात हो रही होगी, कहाँ हो रही है वो, उन चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन आज इतना ही, थोड़ा नेक्स्ट क्लास में आपको अक्षांश और देशांतर का पूरा फंक्शन पढ़ाऊंगा। आज मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एक आइडिया दिया है, एक इंट्रो सा था, समझ लीजिए, इनका वक्त नहीं है अभी इतना, बाकी नेक्स्ट सेशन में देखेंगे, ठीक है।